starwikibio के इस ब्रांड न्यू वीडियो में आप सभी व्यूअर्स का स्वागत है। और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nikhil kamath की, जो कि एक टेंथ ड्रॉप आउट है और मात्र चौंतीस साल के हैं और मार्च 2021 में उन्हें इंडिया का youngest billionaire बताया गया है। तो nikhil kamath की इस जर्नी को, सक्सेस जर्नी को जानने के लिए हमारे वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, जिससे कि आपको उनके बारे में काफ़ी सारी कुछ, काफ़ी सारे चीज़ें पता चले और आप भी उनके कुछ सक्सेस हैबिट्स को समझ पाए। सो nikhil kamath का जन्म 5 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को शिमोगा कर्नाटका में हुआ था। शिमोगा एक छोटा सा शहर है कर्नाटका में और इनके फादर एक बैंकर है, इनकी मदर एक हाउस वाइफ है और इनकी जो सबसे इंटरेस्टिंग स्टोरी है, लाइफ का टर्निंग पॉइंट है, वो क्लास टेन से ही स्टार्ट होता है, जहां अगर इनकी स्कूलिंग लाइफ की बात की जाए तो इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये टेंथ क्लास में या फिर स्कूलिंग टाइम में अपने काफ़ी ज़्यादा बंक किया करते थे स्कूल, जिसकी वजह से अटेंडेंस की प्रॉब्लम होने की वजह से, कम अटेंडेंस होने की वजह से इन्हें टेंथ का एग्ज़ाम नहीं देने दिया जाता है और ये टेंथ के बाद ड्रॉप आउट कर लेते हैं। स्कूल तो इन्होंने छोड़ दिया है टेंथ के बाद, पर इनका पूरा ध्यान अब नेशनल चेस चैम्पियनशिप की तरफ जाता है और पढ़ाई के बारे में भूल के ये चैम्पियन चैम्पियनशिप की तैयारी में लग जाते हैं। ये बात है जब वो पंद्रह साल के थे। उन्होंने चौदह से पंद्रह साल की एज में टेंथ से पढ़ाई छोड़ दी थी, अपनी स्कूलिंग छोड़ दी थी और नेशनल चैम्पियनशिप में भी ये काफ़ी आगे तक खेले हैं चेस चैम्पियनशिप में। ठीक है, उसके बाद शुरू होता है इनकी जॉब का दौर, जब इन्हें लगने लगा कि इन्हें एक जॉब की ज़रूरत है और वो जॉब फाइंड करते करते उन्हें एक कॉल सेंटर का जॉब मिलता है, जहां वो आठ हज़ार रुपये महीने कमाने लगते हैं। nikhil kamath उस जॉब के बारे में ये बताते हैं कि उस जॉब में इन्हें कम्युनिकेशन स्किल्स में काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट करा है और वहाँ से ही इन्हें लोगों से बात करने में जो हेजिटेशन होती थी वो दूर हो गई। ठीक है, ये जॉब जॉब चलता रहा। ठीक है, अब बात आती है 2007 की, जब वो एक नए जॉब में शिफ्ट होते हैं जो कि एक फाइनेंस कंपनी है। nikhil kamath के बारे में जानने की बात यह है कि भले ये कुछ भी कर रहे हो, ठीक है, कहीं भी जॉब कर रहे हो, साथ ही साथ इन्हें फाइनेंस के बारे में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट था और ये स्टॉक मार्केट, शेयर्स वगैरह के बारे में स्टार्टिंग से ही जब वो कॉल सेंटर की जॉब में थे तब से ही इन्हें काफ़ी ज़्यादा रुचि रही है। उसके बाद ये 2007 में एक फाइनेंस कंपनी ज्वाइन करते हैं जिसका नाम है वे टू वेल्थ। उस कंपनी में ये एक मैनेजमेंट पोस्ट के अंडर काम कर रहे थे और 2007 से लेकर 2010 तक इन्होंने उस कंपनी में भी काम किया है। तो तीन साल की इस जर्नी ने उन्हें फाइनेंस के फील्ड में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट जगा दिया इनका और साथ ही साथ इन्हें एक लेवल पे नॉलेज भी दे दी जिसकी इन्हें सख्त ज़रूरत थी खुद की कंपनी स्टार्ट करने के लिए। तो वहाँ से वे टू वेल्थ कंपनी से इन्होंने अपना बेस तैयार किया, अपना नॉलेज ग्रास्प किया। और nikhil kamath के बारे में ये भी एक फैक्ट जानने की है कि इन्हें गॉड गिफ्टेड ट्रेडिंग स्किल्स है इनमें, ये ऐसा कहा जाता है। तो nikhil kamath की वो स्किल्स भी उन्हीं फर्म्स में जाके चीज़ें सीख के डेवलप हुई, जहां वो काम करने के साथ साथ शेयर मार्केट के भी नॉलेज लेते थे और ख़ुद भी शेयर्स में इन्वेस्ट किया करते थे। अब टाइम आ गया 2010 का, जहां जाके इन्होंने अपनी खुद की कंपनी स्टार्ट करने का सोचा। इन्होंने काफ़ी शायद 2008-9 से ही अपनी कंपनी स्टार्ट करने का सोचा था, पर ये सक्सेसफुल हो पाया 2010 में, जब इन्होंने वे टू वेल्थ कंपनी को छोड़कर अपनी खुद की stock broking company, stock trading company start करने का सोचा। तो 2010 में nikhil kamath ने अपने भाई nithin kamath के साथ मिलकर, जो कि इनके बड़े भैया हैं, उनके साथ मिलके इन्होंने zerodha की शुरुआत करी। और zerodha के बारे में हम लोग सब जान ही रहे हैं कि वो आज के टाइम में इंडिया की number one stock trading company है। तो zerodha की शुरुआत 2010 में इन्होंने करी और उसके बाद काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स आए उसे ग्रो करने में, ये लग गए। लोगों को तभी 2010 में स्टॉक्स के बारे में उतनी अवेयरनेस नहीं थी जितना कि अभी है, तो ये धीरे धीरे ग्रो कर रहे थे। साथ ही साथ इन्होंने एक और कंपनी की शुरुआत करी जिसका नाम है ट्रू बीकॉन। ये एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी है और ज़्यादातर ये फॉरेन में वर्क करती है। सब कुछ सही जा रहा था। अब धीरे धीरे करके zerodha इंडिया की बहुत बड़ी कंपनी बन गई और दिसंबर 2020 में nikhil kamath को इंडिया का youngest billionaire इसी कंपनी ने बना दिया। अब यहाँ पे कई सारी बात मुझे आपको बतानी है कि सबसे पहले दिसंबर 2020 में zerodha, जब हमारा कोविड का फेज चल रहा था, ठीक है, उसी वक्त लोग स्टॉक मार्केट को लेके काफ़ी ज़्यादा अवेयर होने लगे और अपनी इन्वेस्टमेंट करने को लेके उन्होंने और अपॉर्चुनिटीज़ को छोड़ के स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने का सोचा। और जैसे कि zerodha नंबर वन कंपनी थी तो उसे इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिला और बहुत सारे नए यूज़र्स zerodha से जुड़े और उन्होंने इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया, जिसकी वजह से zerodha को भी एक बहुत बड़ा ग्रोथ मिला। और साथ ही साथ zerodha के फाउंडर भी मार्च 2021 तक इंडिया के youngest billionaire बन गए। अभी अभी nikhil kamath की उम्र 34 साल है और मार्च 2021 में वो इंडिया के सबसे youngest billionaire बने with 1.7 billion dollars of net worth. साथ ही साथ कई और बात nikhil kamath के बारे में बताने की ये है कि वो चेस के बहुत बड़े प्लेयर हैं। साथ ही साथ वो बुक्स पढ़ने में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड है, उन्हें सिंगिंग का, गिटार बजाने का काफ़ी ज़्यादा शौक है। वो हमेशा इंस्टाग्राम पे अपने पोस्ट गिटार बजाते हुए वीडियोस डालते रहते हैं। इंटरेस्टिंग बात एक और कि nikhil kamath एक फ्रीलांस मॉडलिंग भी करते हैं। आप हमारे ब्लॉग में उनके एडवर्टिजमेंट्स के बारे में, उनके एडवर्टिजमेंट्स के वीडियो देख सकते हैं। अब बात की जाए इसके अलावा तो वो मॉडलिंग तो करते ही हैं, साथ ही साथ स्टॉक मार्केट और फाइनेंस के बारे में वो काफ़ी सारे आर्टिकल्स भी the Times of India, Mint dot com जैसे वो साइट्स पे, न्यूज़ वेबसाइट्स पे लिखते रहते हैं। तो ओवरऑल बात की जाए तो nikhil kamath एक मॉडर्न डे एंटरप्रेन्योर हैं जो यूथ के लिए एक मैसेज देते हैं कि आप जो भी कर रहे हो, साथ ही साथ आप कुछ एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ में अपना ध्यान लगाओ, भले ही आप पढ़ाई ना कर पाओ, साथ ही साथ जिस चीज़ में आपका मन लगता है आप वो काम करते रहो, आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी।